नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल बिहारी नॉनस्टॉप न्यूज में। बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरें सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवश्य करें। शिक्षक नियोजन में भारी गड़बड़ी, 121 अभ्यर्थियों का सर्टिफिकेट पाया गया फर्जी, डीईओ ने कार्रवाई की कही बात। सावधान, बिहार में हो रही है बच्चों की मौत, नए वायरस से टेंशन में है डॉक्टर। patna में 233 बच्चे भर्ती, जानिए किन बच्चों को है सबसे ज्यादा खतरा। जानलेवा बुखार को लेकर सरकार अलर्ट पर, वायरल के मामले बढ़ने पर जिलों को किया सचेत। केंद्रीय खान मंत्रालय ने दी खनन की इजाजत, बिहार को 4 ब्लॉक किया गया आवंटित, अब बिहार की अर्थव्यवस्था होगी मजबूत। बाढ़ और अल्पवृष्टि को लेकर सीएम नीतीश ने की समीक्षा बैठक, अधिकारियों को दिए कई निर्देश। दशहरा पर patna के गांधी मैदान में इस बार नहीं होगा रावण वध, ये है वजह। बिहार पंचायत चुनाव में दागी उम्मीदवारों की न हो जीत, माले ने इसके लिए अपने विधायकों को सौंपा नया टास्क। कोरोना की तीसरी लहर से बच्चों को बचाने के लिए रखे पूरी तैयारी, विभाग ने अधिकारियों को दिए सख्त निर्देश। बिहार में शिक्षक नियोजन में बड़े फर्जीवाड़े का उजागर हुआ है। चयनित कुल 703 अभ्यर्थियों में 121 अभ्यर्थियों का सर्टिफिकेट संदिग्ध पाए गए हैं। जिला शिक्षा पदाधिकारी अमर भूषण ने जांच के दौरान इसका खुलासा किया है। डीईओ ने ऐसे अभ्यर्थियों पर कार्रवाई की बात कही है। गौरतलब है कि पिछले दिनों वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधान सचिव ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को चयनित सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देने से पहले उनके सर्टिफिकेट की जाँच की बात कही थी। जब डीईओ ने मामले की जाँच की तो बड़े फर्जीवाड़े का मामला सामने आया है। डीईओ ने बताया कि बिहार में यह पहला मामला है जहां इतने व्यापक पैमाने पर गड़बड़ियां की गई है। ऐसे अभ्यर्थियों पर अनुशासनिक कार्रवाई की जाएगी, लेकिन इससे पूर्व उन्हें उनकी बात रखने का मौका दिया जाएगा। सावधान हो जाइए, बिहार में इन दिनों बच्चों को एक नई बीमारी हो रही है। राज्य के patna, muzaffarpur, गोपालगंज, saran, siwan, पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण समेत लगभग दर्जन भर जिलों में रहस्यमयी वायरल बुखार से हड़कंप मच गया है। सूबे के गोपालगंज जिले में 2 और muzaffarpur जिले में एक बच्चे की मौत हो गई है। दिन प्रतिदिन बीमार बच्चों की संख्या भी लगातार बढ़ते ही जा रही है, जो डॉक्टरों के लिए एक बड़ी परेशानी का सबब बना हुआ है। डॉक्टर भी टेंशन में है क्योंकि वे इस नए वायरस से अनजान हैं। राजधानी patna में एम्स और पीएमसीएच समेत 4 बड़े अस्पतालों में वायरल बुखार से पीड़ित लगभग 200 से ज्यादा बच्चे भर्ती हैं। patna के पीएमसीएच में 30 नए बच्चों को भर्ती कराया गया है। पीएमसीएच में शिशु विभाग पीकू नीकू में 276 बेड हैं, जिसमें 131 बेड पर वायरल से पीड़ित बच्चे हैं, जबकि दूसरे बेडों पर अन्य बीमार से पीड़ित बच्चे हैं। इसके अलावा muzaffarpur, saran, गोपालगंज, siwan और पश्चिमी चंपारण में भी यह बुखार तेजी से फैल रहा है। बुधवार को muzaffarpur के श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 40 व केजरीवाल अस्पताल में 25 बच्चों को भर्ती कराया गया है। इस बीच SKMCH के पीकू वार्ड में भर्ती पूर्वी चंपारण जिले के सुगौली निवासी अमित कुमार की एक्सप्रेशनल निमोनिया से मौत हो गई। उसे 2 दिन पहले गंभीर स्थिति में भर्ती कराया गया था। अमित कुमार की उम्र महज 11 वर्ष थी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक गोपालगंज सदर अस्पताल में प्रतिदिन 300 समेत जिले में वायरल बुखार से पीड़ित 400 के करीब बच्चे इलाज को अस्पताल में पहुंच रहे हैं। बुधवार को सदर अस्पताल में एक और दूसरे बच्चे की patna ले जाते समय रास्ते में मौत हो गई। कुचायकोट थाना क्षेत्र के भटवा गांव के जवाहरलाल मिश्रा के पुत्र 10 वर्षीय अभिषेक कुमार की आज सुबह मौत हो गई। मांझा प्रखंड के धोबवलिया गांव की गुड़िया खातून की 3 वर्षीय पुत्री फायका खातून की भी जान चली गई। बिहार में वायरल बुखार बच्चों के लिए जानलेवा साबित हो रहा है। वायरल बुखार के मामले इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं कि अब राज्य सरकार अलर्ट मोड पर आ गई है। प्रदेश के अंदर बच्चों में वायरल बुखार के बढ़ते मामलों को लेकर सभी मेडिकल कॉलेज अस्पताल, जिला अस्पताल और प्राथमिक चिकित्सा अस्पतालों को अलर्ट किया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने बच्चों के स्वास्थ्य में हो रहे बदलाव को गंभीरता से लेने और उनके इलाज को प्राथमिकता में शामिल करने का निर्देश दिया है। इतना ही नहीं, सरकार ने विशेषज्ञ डॉक्टरों की 3 टीमों को muzaffarpur, गोपालगंज और siwan भेजा है। राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह के मुताबिक बच्चों के वायरल बुखार, सर्दी, खांसी, निमोनिया से संबंधित कई मामले अस्पतालों में आए हैं। इसको लेकर सभी जिलों के सरकारी अस्पताल को अलर्ट कर दिया गया है। डॉक्टरों की ड्यूटी के दौरान मौजूद रहने को हिदायत दी गई है। patna, muzaffarpur, भागलपुर, गोपालगंज, siwan, vaishali और अन्य जिलों में बच्चों के अस्पताल में भर्ती होने से स्वास्थ्य व्यवस्था को अलर्ट किया गया है। जांच में सामने आया है कि बच्चे निमोनिया और अन्य बीमारियों से पीड़ित है। श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज अस्पताल muzaffarpur में भर्ती 30 बच्चों में निमोनिया के लक्षण हैं। सभी बच्चे सामान्य इलाज से ठीक हो रहे हैं। इसके अलावा 75 बच्चे muzaffarpur के निजी अस्पताल में भर्ती हैं। ये बच्चे अलग अलग बीमारियों की शिकायत लेकर अस्पताल आए थे। इनमें से कुछ बच्चों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। PMCH में भर्ती 122 बच्चों में से 13 को निमोनिया है। बाकी बच्चे पेट दर्द, टीबी, डिहाइड्रेशन, हेपेटाइटिस, हार्ट और किडनी की समस्या से पीड़ित है। NMCH में 18 बच्चे निमोनिया से प्रभावित हैं। बिहार की अर्थव्यवस्था से जुड़ी यह खबर दिल्ली से सामने आ रही है। केंद्रीय खान मंत्रालय ने बिहार को खान की इजाजत दे दी है। ऐसे में बिहार की अर्थव्यवस्था बेहतर तरीके से पटरी पर आने की उम्मीद जगी है। केंद्रीय खान मंत्रालय ने बिहार को कुल 4 खनन ब्लॉक आवंटित किए हैं। ये ब्लॉक औरंगाबाद, गया और rohtas के अंतर्गत हैं। बिहार के खनन मंत्री जनक राम ने इसे लेकर खुशी जताई है। उन्होंने कहा है कि ब्लॉक मिलने से बिहार में रोजगार के मौके बढ़ेंगे। औरंगाबाद और गया में पोटास का भंडार है, वहीं rohtas में क्रोमियम और निकेल का भंडार है। खान मंत्रालय की ओर से दिल्ली में केंद्रीय मंत्री ने 4 खनन ब्लॉक बिहार को सौंपा है।
खान मंत्रालय भारत सरकार के तत्वाधान में unblocking potential of mineral exploration की नई दिल्ली में आयोजित बैठक में देश के कई राज्यों को ब्लॉक आवंटित किए गए। बिहार को कुल 4 ब्लॉक आवंटित हुए हैं। ये ब्लॉक औरंगाबाद, गया, सासाराम जिले के अंतर्गत हैं। बिहार में बाढ़ और अल्पवृष्टि से उत्पन्न स्थितियों पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में 5.5 घंटे से अधिक समय तक यह बैठक चली। इस दौरान मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को कई निर्देश दिए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अधिकारियों से कहा कि बाढ़ के कारण जहां किसानों द्वारा फसल नहीं लगाई जा सकी, इसे फसल क्षति मानते हुए उन सभी किसानों को उचित सहायता उपलब्ध कराई जाए। साथ ही किसानों की फसल क्षति का भी आकलन कर उन्हें सहायता उपलब्ध कराएं। सीएम नीतीश ने कहा है कि जल संसाधन विभाग बाढ़ के स्थायी समाधान के लिए दीर्घकालीन योजना बनाकर कार्य करे ताकि बाढ़ का असर कम से कम हो सके। कृषि विभाग, आपदा प्रबंधन विभाग एवं सभी जिलों के जिलाधिकारी बाढ़ के कारण हुई क्षति का पंचायतवार सही तरीके से आकलन करें ताकि उसके आधार पर सभी प्रभावितों की मदद की जा सके। दशहरा के मौके पर इस बार गांधी मैदान में कोई आयोजन नहीं होगा। इसके बदले गांधी मैदान से सटे कालिदास रंगालय में 3 दिनों तक रामलीला, रावणवध और भरत मिलाप का आयोजन होगा। दशहरा से जुड़े आयोजनों को लेकर गुरुवार को Patna DM doctor Chandrashekhar Singh, SSP Upendra Kumar Sharma ने श्री दशहरा कमेटी ट्रस्ट patna के अध्यक्ष कमल नेपानी, सचिव अरुण कुमार के साथ समाहरणालय में बैठक की और अहम निर्णय लिए। बैठक में कमेटी द्वारा गांधी मैदान में ही छोटे स्तर पर 3 दिन का कार्यक्रम रामलीला, रावणवध, भरत मिलाप के आयोजन संबंधी प्रस्ताव रखा गया। प्रस्ताव पर विमर्श के बाद इसे उपयुक्त नहीं पाया गया तथा सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि गांधी मैदान के पास स्थित कालिदास रंगालय में 3 दिनों का आयोजन होगा। कालिदास रंगालय में 14 अक्टूबर को रामलीला, 15 अक्टूबर को रावणवध, 16 अक्टूबर को भरत मिलाप कार्यक्रम होगा। बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर गतिविधियां तेज हो गई है और प्रत्याशियों का नामांकन भी शुरू हो गया है। ऐसे में माकपा भाले ने सभी विधायकों को नया टास्क दे दिया है। सभी विधायकों से कहा गया है कि पंचायत चुनाव तक विधानसभा क्षेत्र को छोड़कर कहीं नहीं जाएं और अगर किसी कारण से जाना पड़ा तो इसकी सूचना भी राज्य कार्यालय को दें। माले ने सभी विधायकों को चुनाव पर निगरानी रखने के लिए कहा है। राज्य सचिव कुणाल ने कहा है कि पंचायत चुनाव में पार्टी की पूरी तरह से हर जगह पर निगाह रहेगी ताकि किसी तरह की कोई गड़बड़ी नहीं हो। चुनाव के दौरान कई तरह के विवाद और वोटरों को लुभाने के लिए काम होते हैं। इसमें राज्य सरकार के भी अधिकारियों का रोल रहता है। समाज कल्याण विभाग के निदेशालय समक्ष में बीते गुरुवार को राज्य स्तरीय बैठक की गई, जिसमें कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए गए। बैठक में कोरोना की तीसरी लहर से होम में रहने वाले बच्चों को सुरक्षा मिले, इसको लेकर तैयारी पूर्ण रखने का निर्देश दिया गया है ताकि बच्चे किसी तरह से भी इस बीमारी की चपेट में नहीं आए। वहीं दूसरी ओर राज्य के 38 जिलों में एक एक चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट है, लेकिन बैठक में अतिरिक्त 11 जिलों में कोर्ट बनाने का काम को तेज करने का निर्देश दिया है। इस संबंध में चिन्हित 11 जिलों के डीएम को पत्र लिखकर जमीन अधिग्रहण करने को लेकर निर्देश दिया गया है ताकि इस काम को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके। वहीं विभाग ने इस संबंध में सभी जिलों को 20-20 लाख रुपए आवंटन किए हैं। सिविल सर्जन से संपर्क करके साप्ताहिक बच्चों की जांच करने का भी आदेश दिया गया है। बिहार में अंचल अधिकारी राजस्व संबंधी मुख्य काम परिमार्जन आदि पर फोकस कर सके, इसके लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने उनके काम के बोझ को कम कर दिया है। उनकी कई जिम्मेदारियों को बांट दिया गया है। जाति, निवास और आय प्रमाण पत्र निर्गत करने की जिम्मेदारी राजस्व अधिकारियों को देने का निर्णय लिया गया है। इससे लोगों को भी बड़ी सहूलियत मिलेगी। सीओ की अनुमति लेकर मॉडर्न रिकॉर्ड रूम के डाटा एंट्री ऑपरेटर परिमार्जन और एलपीसी के निष्पादन का काम करेंगे। इससे लोगों का समय तो बचेगा ही, सरकारी काम में पारदर्शिता के साथ साथ काम में तेजी भी आएगी। इसको देखते हुए सीएम नीतीश कुमार ने पिछले दिनों निर्देश दिया था। लोजपा के संस्थापक और भारत सरकार के मंत्री रहे दिवंगत नेता रामविलास पासवान की बरसी पर 12 सितंबर को patna में कार्यक्रम रखा गया है। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए चिराग पासवान ने तेजस्वी यादव से मिलकर उन्हें निमंत्रण पत्र दिया। इस दौरान मीडिया से बातचीत के क्रम में दोनों ने आगे रणनीति में साथ आने वाले मुद्दे पर भी बात की। चिराग पासवान ने बुधवार को patna में राबड़ी देवी के सरकारी आवास पर जाकर तेजस्वी यादव से मुलाकात की। उन्होंने अपने पिता रामविलास पासवान के बरसी पर रखे गए कार्यक्रम में आने का निमंत्रण दिया। इस दौरान दोनों नेता एक साथ मीडिया से मुखातिब हुए। मीडिया के तरफ से एक सवाल पूछा गया कि क्या चिराग और तेजस्वी राजनीति के मैदान में एक साथ दिखेंगे, तो दोनों ने इस पर अपनी बात रखी। तेजस्वी यादव ने कहा कि इस मुद्दे पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने अपनी इच्छा पहले ही जाहिर कर दी है और जब लालू प्रसाद जी ने इस पर सब कुछ कह दिया है तो मेरे तरफ से कुछ बोलने को नहीं बच जाता है। वहीं चिराग पासवान ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी और कहा है कि पारिवारिक और व्यक्तिगत तौर पर वे अभी मुलाकात करने आए हैं। इस दौरान ऐसे सवाल किया जाना उचित नहीं है। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।